हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 11th political science chapter 9 जो है constitution as a living document का हम लोग फोर्थ पार्ट जो है वो डिस्कस करने वाले हैं, फिफ्थ सॉरी, ठीक है, जिसमें हम लोग कुछ कंट्रोवर्शियल अमेंडमेंट्स के बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी कंट्रोवर्शियल अमेंडमेंट्स रही हैं जिनमें बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट्स या बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म जो है वो फेस करना पड़ा। तो वो पर्टिकुलरली थर्टी एट्थ अमेंडमेंट हो गया, थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट हो गया और फोर्टी टू अमेंडमेंट जो है जिसको फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट कहा जाता है वो बहुत ज़्यादा मतलब कंट्रोवर्शियल रहे टाइम के अकॉर्डिंगली, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि इस टाइम पर हुआ क्या था, ये जो तीन अमेंडमेंट्स हुए थे, चाहे वो थर्टी एट हो, थर्टी नाइन्थ हो, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हो, ये तब लिए गए थे जब जून नाइनटीन फोर्टी, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में इमरजेंसी प्रोक्लेम करी गई थी during the Indira Gandhi's reign, ठीक है। तो उस टाइम पर ये जो अमेंडमेंट थे वो किए गए थे, Constitution में कुछ संशोधन किए गए थे, ठीक है। तो उसमें ये बताया गया कि कुछ क्रूशियल पार्ट थे Constitution में जिसमें बेसिक चेंजेस जो थे वो लाए गए, मतलब कुछ चेंजेस जो थे वो लाए गए थे 1975 में। और फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे ओवरव्यू दिया गया है। तो जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कि इसमें क्या था जी, ओवरराइड करना था, किसी चीज़ को हटाना था, एक अटैम्प्ट था। केशवानंदा भारती केस जो था, जो कि सुप्रीम कोर्ट में चलाया जा रहा था, उसको ओवरराइड करने की बात करी गई। अब ये केशवा भारती केस क्या था, केशवा भारती केस केरला में एक मतलब ज़मीन को लेकर एक केस चल रहा था, ठीक है। 1973 में इसका फाइनल हम लोग बोल सकते हैं डिसाइड किया गया था। तो उसमें क्या था कि गवर्नमेंट जो थी वो गवर्नमेंट ने हमें खुद राइट्स दे रखे हैं Constitution ने, जैसे कि आर्टिकल 26 है उसमें दिया गया कि हम लोग किसी भी तरह के रिलीजियस प्रैक्टिसेस को परफॉर्म कर सकते हैं, रिलीजियस प्रॉपर्टी ऑन कर सकते हैं। तो सेम केस था यहाँ पे भी, उन्होंने भी केशवानंदा भारती जो थे उन्होंने भी इसी चीज़ को लेके हाई कोर्ट में अपील किया, देन वहाँ पर कोई सुनवाई नहीं हुई। देन उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जब उन्होंने अपनी याचिका दायर करी और उसके बाद कुछ जजेस का ग्रुप बैठा जिन्होंने 68 डेज़ तक क्या किया था, इस पर डिस्कशन किया। आफ्टर दैट उन्होंने डिसीजन लिया कि मतलब हम किसी भी, उनका मेन मोटिव क्या था केशवानंदा का कि मतलब जो भी Constitution है अगर आप किसी भी तरह का चेंज कर रहे हो तो Constitution का बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उसके बारे में हम लोग थोड़ा डिटेल में स्टडी करेंगे नीचे, ठीक है। तो इस उसके बाद यहाँ पर क्या बताया गया, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जब हुआ उस टाइम पर लोकसभा का जो टाइम पीरियड था पाँच साल से वो छः साल हो गया, क्योंकि उस टाइम पर इमरजेंसी प्रोक्लेम हो चुकी थी। और आप लोगों को मैंने लेजिस्लेचर जब चैप्टर पढ़ा रही थी उसमें मैंने बताया था कि अगर इमरजेंसी प्रोक्लेम हो जाती है तो आप लोगों का लोकसभा का टाइम पीरियड जो है वो एक साल एक्सटेंड हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या किया गया, फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो थी वो भी इंसर्ट हो गई, ठीक है। और उसमें हमारे क्या बताया गया, जो हमारा इंडियन Constitution था उसमें जितने भी अमेंडमेंट्स हुए, लाइक फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ, तो उसमें ना जुडिशियल पावर जो थी उसके ऊपर भी सर्टन रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई, मतलब रिव्यू की जो पावर थी उसके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लगाई गई सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, ठीक है। उसके बाद ये जो अमेंडमेंट था फोर्टी सेकेंड, उसमें बताया गया प्रियम्बल से रिलेटेड भी कुछ चेंजेस किए गए, उसमें कुछ फाइव टर्म्स और ऐड करी गई जिसको सदर कहा जाता है, S S D R, socialist secular sovereignty democratic republic, ठीक है, इसको इंसर्ट किया गया। सेवन शेड्यूल को लाया गया, ठीक है। उसके बाद सेवन शेड्यूल में कुछ चेंजेस करे गए और फिफ्टी थ्री आर्टिकल जो था उसमें भी कुछ चेंजेस करे गए, ठीक है। उसके बाद बताया गया यहाँ पे बेसिक स्ट्रक्चर और एवोल्यूशन ऑफ द Constitution के बारे में बात हो रही है यहाँ पर, जो कि मोस्ट फेमस केस था केशवानंदा भारती केस। जो केशवानंदा भारती थे उनकी डेथ इसी ईयर हुई है, मतलब सिक्स सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में उनकी डेथ हुई है। और जिनको मतलब protector of the Indian Constitution कहा जाता था कि जिनकी वजह से हमारा Constitution जो है उसमें किसी भी तरह की छेड़छाड़ नहीं हुई है, मतलब वो उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया था कि इसका बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो चेंज नहीं होना चाहिए। फर्स्ट पॉइंट बताया गया इस केस में कि स्पेसिफिक लिमिट लगाई गई पार्लियामेंट की पावर के ऊपर, मतलब लेजिस्लेचर पर एक, एक लिमिट लगाई गई कि आप लोग कोई भी अमेंडमेंट अगर कर रहे हो तो उसके लिए आप लोगों को कुछ चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। जैसे यहाँ पर बताया गया कोई भी अमेंडमेंट अगर कर रहे हो तो उसमें बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो Constitution का वो उसके साथ किसी भी तरह की छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए, वायलेशन नहीं होनी चाहिए। और उन्होंने ये भी बताया पार्लियामेंट को कि अगर आप अमेंडमेंट कर रहे हो तो Constitution के सभी पार्ट्स जो हैं उनमें कुछ लिमिटेशंस भी हैं, है ना, तो उन लिमिटेशंस के अकॉर्डिंगली आपको वर्क करना है, बिल्कुल सुप्रीमेसी आपके पास नहीं है, मतलब जो भी आप डिसीजन लोगे आपको प्रॉपर कोर्ट्स जो हैं वो भी आपके अगेंस्ट इंटरवीन कर सकते हैं, ठीक है। अगर मिनिस्ट्री ने कोई भी डिसीजन ले लिया तो जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट है, वो कभी भी डिसीजन ले सकती है, उनके ऊपर लिमिटेशन बाइंडिंग जो है वो लगा सकती है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि केशवानंदा भारती केस जो था उसमें जुडिशरी को फाइनल अथॉरिटी बताया गया कि वही डिसाइड करिए अगर किसी भी तरह की वायलेशन होती है बेसिक स्ट्रक्चर के साथ Constitution के तो उस अमेंडमेंट को मान्य नहीं माना जाएगा, मतलब वो एप्लीकेबल नहीं हो सकती है। उसके बाद बेसिक स्ट्रक्चर की थ्योरी क्या है उसमें क्या बताया गया, यहाँ पर बताया गया कि किसी भी तरह की मतलब, no mention of this theory in the Constitution, ये बेसिक स्ट्रक्चर की थ्योरी एक्चुअल में है ही कुछ नहीं है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि ये सिंपल सी एक बात है कि हाँ जुडिशियल इंटरप्रिटेशन जो है उसको एमर्ज किया जाए, उसको थोड़ी इंपॉर्टेंस दी जाए कि अगर Constitution में किसी भी तरह का चेंज होता है तो जुडिशरी जो है वो पावरफुल है, सुप्रीम है, वो इंटरवीन कर सकती है, उस केस की पूरी इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। उसके बाद जुडिशरी की जो इंटरप्रिटेशन है वो प्रैक्टिकली अमेंडमेंट के टाइम पर देखी जा सकती है। अगर मतलब वो इंटरवीन नहीं करती है जुडिशरी तो कोई भी अमेंडमेंट जो है वो फॉर्मल नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कुछ बताई गई, एग्जाम्पल्स बताई गई कि मतलब किस तरह से जुडिशियल इंटरप्रिटेशन जो है उसने क्या किया, एक Constitution की अंडरस्टैंडिंग को टोटली चेंज कर दिया। जैसे यहाँ पर बताया गया रिजर्वेशंस जो हैं जॉब से रिलेटेड या एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड वो 50% से अबव नहीं होनी चाहिए, 50% से कम ही होनी चाहिए। और रिजर्वेशंस जो बैकवर्ड क्लासेस को मिल रही हैं, सुप्रीम कोर्ट को मिल रही हैं, उनके लिए एक आइडिया इंट्रोड्यूस करा गया, मतलब क्रीमी लेयर लेयर फॉर्म करी गई, जिसमें बताया गया जो रूल करने वाले पर्सनस हैं उनकी एक कैटेगरी फॉर्म होगी, उनको प्रॉपर एंटाइटल नहीं किया जाएगा, उनको ज़्यादा रिजर्वेशन के बेनिफिट्स जो हैं वो नहीं मिलेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर बताया गया जुडिशरी जो थी वो कंट्रीब्यूट कर रही थी, मतलब इनफॉर्मल अमेंडमेंट हो रही थी। अब बहुत सारे प्रोविजंस में इंटरप्रेट भी कर रही थी, जैसे उनका मानना ये था कि जुडिशरी को इंटरप्रेट करना चाहिए, को, कौन से प्रोविजंस में कौन सी चीज़ों को बढ़ावा देना चाहिए। राइट टू एजुकेशन हो गया जो कि हमारी 11th duty भी बन चुकी है अब, ठीक है। राइट टू लाइफ जो है वो सभी की सिक्योर होनी चाहिए, लिबर्टी होनी चाहिए, right to form and manage minority educational institutions की बात भी वहाँ पर की गई। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है आपका टॉपिक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की बात हो रही है। तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में क्या है कि पार्लियामेंट जो है सिर्फ और सिर्फ लोगों का रिप्रेजेंटेटिव होना पार्लियामेंट का काम नहीं है। सिंपल उसकी एक्सपेक्टेशन जो है सिर्फ अपर क्लास के लोगों की एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल करना नहीं है। That means कि पार्लियामेंट जो है वो एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के लिए बोथ लेवल्स के लिए मतलब ज़रूरी है। और सबसे बड़ी बात कि पार्लियामेंट को अपर लेवल पर रखा गया है एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी से, क्योंकि जो लॉ डिसीजन लिया जाएगा, लॉ हो या डिसीजन हो, किसके द्वारा लिया जाएगा, लेजिस्लेचर के द्वारा लिया जाएगा, तो एग्जीक्यूटिव उसको इम्प्लीमेंट करिए और जुडिशरी उसको क्या करेगी, इंटरप्रेट करेगी। सेकेंड पॉइंट में बताया गया उसी टाइम पर क्या हुआ कि Constitution का जो टेक्स्ट है, मतलब जो भी रिटन डॉक्यूमेंट है, उसमें कुछ पावर्स जो हैं वो तीनों ऑर्गन्स को सेपरेटली जो है वो दी गई हैं। जैसे कि आप लोग को पता है सेपरेशन ऑफ पावर का जो आइडिया है जो कि मॉन्टेस्क्यू ने दे रखा है वो यहाँ पर टोटली एप्लीकेबल है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है इस सब के साथ साथ सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट जो है उसको एक प्रॉपर मतलब फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंगली ही ऑपरेट करना। That means parliament जो है अगर कोई भी डिसीजन ले रही है तो वो प्रॉपर जो भी गाइडलाइंस उसको प्रोवाइड की गई हैं उन्हीं गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली वो डिसीजन ले सकता है। अपनी मर्जी से वो कोई भी डिसीजन या लिमिट्स एक्सीड करके वो डिसीजन नहीं ले सकती हैं, ठीक है। उसके बाद डेमोक्रेसी का सिर्फ मतलब ये नहीं है कि वोट्स गेन करना, लोगों का रिप्रेजेंटेशन बन जाना, लेकिन उसका मतलब ये भी है कि एक प्रॉपर लॉ के अकॉर्डिंगली गवर्नेंस को चलाना, गवर्नमेंट को चलाना, प्रॉपरली रूल करना। और डेमोक्रेसी का ये भी मतलब है कि जितने भी डेवलपिंग इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी वर्किंग, उन इंस्टीट्यूशंस को गाइड करना, प्रॉपरली प्रोटेक्ट करके रखना और उनकी एस्पिरेशंस को फुलफिल करना भी डेमोक्रेसी की ही मतलब एक फ़ंक्शन है। उसके बाद जितनी भी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं वो रिस्पॉन्सिबल हैं लोगों के लिए, वो क्या करें, एक बैलेंस मेंटेन करके रखें हर एक के साथ। मतलब गवर्नमेंट का सिटीज़न के साथ रिलेशन जो है वो कौन मेंटेन करता है, पॉलिटिकल पार्टीज़, इंटरेस्ट ग्रुप्स और मतलब प्रेशर ग्रुप्स जो हैं, ठीक है। तो ये था आप लोगों का नाइन्थ चैप्टर का end. I think it's enough for today. Thanks for listening and stay blessed always.